आज इस वीडियो विच असींग लेक लगातार वद रही अभादी अते मनुखी लापरवाही बारेच चर्चा करांगी लेक लगातार वद रही अभादी अते मनुखी लापरवाही ISC बोर्ड द्वारा परवानित पुस्तक कथा संगम विच सफा 91 दे उपर दर्ज है जो की लेखक सुर्जीत सिंग टिलों जीदे कलम दी शहकार रचना है स्टूडेंट्स इस लेख विच लेखक ने तड़ा ताड़ वद रही मनुखी अभादी अते मनुख वल्लों वर्ती जा रही कुद्रत प्रती अन गहली अते लापरवाही दे नकारात्मक पाव माडे सिट्यानू ब्यान कीता है मनुख नू तर्ती दे बचाओ लई कुद्रत नाल एक मेक होण लई वी परेरिद कीता है लेखक इस लेख दा अरंब करद्यां हो या लिखदा है कि तर्ती उपर वसों वदन कारण वसेबे जोगी जमीन कटन दे नाल नाल सजरे जाल दे सरोत वी मुक दे ते जाफिर सुक दे जा रहे हन इस तो इलावा वसों वदन नाल आवा जाई दे सादन जमें ट्राक बसां रेलां हवाई जहास आद वी वद रहे हन इना आवा जाई दे सादना नू चलोन ले जा चलदा रखन ले पेट्रोल डीजल अते कोडा आद नू तड़ा ताड़ बाल्या जानता है ते एना चीजां दे बलल्नाल उपजी कारबन डायकसाइड वाजू मंडल वेच रलल्नाल तरती दा तापमान दिनों दिन वद रहे है ते तापमान वदन कारण प्रित्वी दे तुरेयां पाव प्रित्वी दे जो दो सिरे हन उनना उपर जम्मी होई बर्फ पिगलन लग पई है जेस करके सागर इंच-इंच करके पाव थोड़ा-थोड़ा करके दिनों दिन डूंगे हुंदे जा रहे हन ते जमीर नू आपनी लपेट वीच ले रहे हन इस लेख राही लेखक ने चितावनी दिती है कि जे कर सागर इंच-इंच डूंगे हुंदे हन पाव जे सागर 6 इंच तक वी डूंगे हुंदे हन ता कई तटी खेतर पाव कोस्टल एरियास जिवी फ्लोरिडा, हालेंड, बंगलादेश, तटी पारत अते कई होर निक्केवडे टापू पाव आईलेंड समुंदर दी पेंट चाड जानगे पाव ए सारे तटी खेतर समुंदर दे विच डूब जानगे लेकक लिखदा है कि तरती दा तापमान वदोन विच कारबन डायकसाइड गैस इकली ही जिम्मेवार नहीं है बलकि एक होर गैस जिसदा नाम मिथेन गैस है उवी तरती दे तापमान वदोन विच कारबन डायकसाइड तों वी अगे है ए गैस चोने दी फसल जान चोने दी काश्ट दे कारण उपजदी है क्योंकि चोने दी फसल उगोंड लई खेता विच पाणी नूँ खड़ा रखना पेंदा है ते इस तरह ए मिथेन गैस उपजदी है जो वात्ता वरन विच विगाड पैदा करदी है ते तरती दे तापमान नूँ वदोन दी है इस तरह कुदरत विच आ रहे इना परिवर्तनाप्रती मनोखनू साथधान होंडी लोड है क्योंकि लेखक दा विच आर है कि जेकर मनोख कुदरत प्रती लापरवाही वर्तदा है ताँ ए लापरवाही उस दे हक विच नहीं बलके उस दे लई नुकसान दे है इस तों बाद लेख के इस लेख रही पृत्वी उपर हुए जीवन दे विकास दे चानना पौंदियां लिखदा है कि पावे सूरज दुवाले नो ग्रेहन पर जीवन केवल तरती उपर ही पुंगरेया पाव तरती उपर ही संबव हुया क्योंकि केवल तरती दा वातावरण ही जीवन दे अनुकूल सी पर पृत्वी उपर जीवन सदा तों नहीं सी पाव अराम्ब तों तरती उपर जीवन दी होंद नहीं सी पृत्वी दी आपनी उमर पांच अर्ब वरे है पाव पांच अर्ब साल है पूरे एक अर्ब वरे तक तर्ती जीवन तों सक्षणी रही पाव की जो तर्ती है उस दी उमर पांज अर्ब वरे है ते जो दो तर्ती बनी ता एक अर्ब साल तक तर्ती उपर जीवन दी होंद संभव नहीं होई बलकि एस समेतों बाद ही तरती दे उपर जीवन पुंगरना शुरू होया फिर जाद एस उपर पाव तरती उपर पाणी इकठा होया ता सब्तों पहला तरती उपर पाणी विच जीवन दी शुरुवात होई सब्तों पहला मच्छियां उपजियां, फिर डड़ू, किरले, मलाप, कीट अते पंच्छियाद हों द्विच आए फिर कई पशु पैदा होए ते एना ही पशुआं दी एक लगर, पाव एक किसम ने बांदरां अते बाण मान साचों दी हुंदे होई मनोख दा रूपता रहा जेस मनोख दी नसल अज इसन सार विच है, इस दी उमर लख कुवरे दी ही है लेखक तर्ती दे कुद्रती वातावरन अते जीवां दे आपसी सबंदा विचाले संतुलन दी महतता नूँ वी उजागर करदा है अते लिखदा है कि जदवी कुद्रत अते जीवां दे आपसी सबंद डोल दे हन पाव जदवी कुद्रत दे नाल जीवां दे सबंद विगड़ दे हन इन्यवच संतुलन सावापन कायम नहीं रहनदा ता इस दा नुकसान खुद जीवां नू तरती उपरले प्राणियां नू ही पुक्तना पेंदा है लेखक डाइनासोर दी उदारन रही सपष्ट करदा है कि पावे डाइनासोर तरती ते सब्तों शक्ती शाली ते प्रभाव शाली जीव सी पर कुद्रत नाल इकमिक नाहून कारण ए जीव तरती तों सदा लई लुप्त हो जुका है इस तरह लेखक ने परताख कीता है कि बेशक जुगा जुगातों तरती नू कई आफतावां ते मुसीबता मदोल दिया रहिया हन पर आज मनोख ने अपनी लापरवाही ते स्वार्था कारण जेस हद तक तरती नू रोल के रख दिता है उस पक तो मनोख तरती ली एक संकट अते रोग बन गया है आज मनोख दी वद रही वसों कारण जंगल खत्म हो रहे हन मौसम बदल रहे हन किते सोका ते किते हड आ रहे हन कारखान्या पाव उद योगा दे तुमें कारण वायू मंडल विच परदूशन दिनों दिन वद रहे है जल अंदर कई परकार दे जहर अते रसाइनक पदारत कुल रहे हन तरती गर्म हो रही है ता ओजोन दी चुन्नी दिनों दिन लीर होन कारण मनोख कई रोग गांदा शिकार हो रहा है अंब्रा चों तिजाबी वर्खा हो रही है जोकी ना वणा पाव जंगला ले सुखावी है अते ना ही फसला ले दूजे पासे खेती बाड़ी विच वरते जान्दे कीट नाशका अते रसाइनक खादा दी रसाई मनुखी स्रीर तक होन कारण आज मनुख कई अणप शाते रोग आदा शिकार हो रहा है पाव के सारे रसाइनक पदार्थ कीट नाशक फसला रही बीजा रही मनुख दे सुरीर विच परवेश कर रहे हैं ते मनोख कई एहों जे रोगां दा रोगी बन रहा है जिनना बारे उसनों कोई जानकारी नहीं है एस सारे संकट दा कारण मनोख दी लालची सवार्थी बिर्ती अते कुदृत दा त्रिसकार करना है असल विच मनोख कुदृत रूपी जिस टानी ते बैठा होया है उसनों विकास, पाव, तरक्की दे ना ते कटी जा रहा है तेस गलतों अनजान होया कटी जा रहा है कि जेकर कुदृत रूपी टानी कटी गई ता ओवी इस दे नाल ही हेठा डिग पवेगा इस तरह मनोख अज कुदृत नूँ सविकार नहीं कर रहा बलके कुदृत नूँ विगार रहा है ते कुदृत दा नियम है कि जो उस दी उलंगना करदा है कुदृत उस दा पोग सदालई पाशड़ दी है मनोख ने कुदृत नाल असन तुलन करके असन तुलन पैदा करके अपने जीवन नूता बेस वदा बना ही लिया है पर हुण उस दे स्वासादी वारी भी आ सकती है So dear students, इस तरह इस लेख रही लेखक ने मनोख नू जिते दिनो दिन वद रही अबादी ते ठल पौण ली प्रेरत कीता है उस ते कुदृत नाल डोल रहे उस दे सबंदा परती वी सुचेद कीता है ते उसनू कुदृत नाल संतुलन बना के रखनली प्रेरत कीता है ताँ जू इस तरती नू ते तरती उपर ले जीवन नू बचाया जा सकी Dear students, खोण असी लेख लगातार वद रही वसू अते मनुखी लापरवाही दे सफा नंबर कानवे धी रीडिंग करांगे पर रीडिंग करन तू पहला असी इस पेज दे ओखे शबद अते वाकंशा दे अर्थ लिखांगे हाँ जी, you all open your books at page नंबर 91 सड़ा first difficult word है तनो मनो पुखे तनो मनो पुखे तों पाव ए है तनो दा अर्थ है टेड़ तों पुखे ते मनो पुखे तों पाव ए है कि मनोखदा मन जो है ओ लालच ते स्वार्थ तों रहत ना होना अगला शब्द है वसों पाटर ते आ रही है पाव की अबादी दिनो दिन बेत हाशा वदी जा रही है नेक्स्ट वर्ड सज्रे पाव ताजे नेक्स्ट वर्ड है सुंगर दी जा रही पाव दिनो दिन काट दी जा रही अगला शब्द है फल्स रूप फल्स रूप नतीजे वजों सिटे वजों नेक्स्ट है तडातर तडातर दा अर्थ है बहुत वड़ी मात्रा विच बहुत ज्यादा मात्रा विच अगला शब्द है वड़े पैमाने ते वड़े पैमाने तो पाव है बहुत वड़े पदर ते Next is उपजाउन उपजाउन पैदावार जा पैदा करन लई अगला शब्द है उतपादन उतपादन दा अर्थवी है पैदाईश Next, काष्ट, काष्ट तो पाव है, खेती बाड़ी अगला वर्ड है, रचदी रहन्दी है, रचदी पाव की समोधी रहन्दी है सदा अगला difficult वर्ड है, पुगोलक तापमान पुगोलक तापमान पाव की पूरी पृत्वीदा, तापमान, पूरी तर्ती दी तपश नेक्स वर्ड है ममूली, पाव थोड़ा तुश नेक्स अंसु खामा, अंसु खामा दा अर्थ है माडा, जानकारातमक अगला वर्ड है वरियांतु, वरियांतु पाव कई साला तों 51, पाव एकठी होई, पंगरन, पिगलना, जाएं मेल्ट होना अगला शब्द है तुरियां तुरियां दा अर्थ है कि तर्ती दे दो में सिरे नेक्स्ट वर्ड है जी फैलाव फैलाव दा पाव है फैलना विस्थार होना वदना नेक्स्ट अपनी बुकल च समेट लवेगा अपनी बुकल चे समेट लवेगा पाव अपने आप वेच समा लवेगा उत्पन, पैदा नेक्स वर्ड है उपजाओ उपजाओ तो पाव है जो बहुत ज्यादा उपज देनवाला होवे अगला शब्द है तटी खेतर तटी खेतर तो पाव है जो समुन्दर दे नेडले खेतर हुँ देहान जिनना नों तुसी अंग्रेजी वेच्य कोस्टल एरियाज भी कहन दे हो तो डियर स्टुडेंट्स ऐसान डिफिकल्ट वर्ड्स होण अजी इस पेज दी रीडिंग कर दे हुए इस दी चर्चा करांगे ते समझन दी कोशिश करांगे हांजी एक बनने ता तनो मनो पुखे मनोख दी वसों पाटन ते आ रही है दूजे बनने पृत्वी उपर वसेबे लई वर्तोंच आ सकन योग थां सुंगड़ दी जा रही है फिर सज्ज्रे जल्दे स्रोत वी सुकदे अते मुकदे जा रही हन इस पहरे विच लेख का दिनो दिन वद रही अबादी दे माडे सिट्या नो ब्यान करदा हो या लिखदा है कि एक पासे तरती उपर मनोख दिनो दिन वदा जा रही है उस दी अबादी दिनो दिन वदी जा रही है ते वाद दी होई अबादी कारण मनोख जो है उसनों पूरी रोटी जा अनाज नहीं मिलदा जिसकार के ओ तनों पाव टेड़तों पुखा रेंदा है पर दूजे पासे ओ मनोवी पुखा है पाव की मान दा लोब मनोख दा खतम नहीं हुंदा ओदे मान दी तरिप्ती नहीं हुंदी मनोख दे लगातार तड़ा तड़ वदर ही अबादी दे नतीजे वजों की हुर्या है तर्ती दे उपर रहायच लई जो जमीन है ओ दिनों दिन काट दी जा रही है दूजे पासे अबादी वदन कारन ही तर्ती दे उपर ताजे ते पीन योग जल पाव पानी दे जो साधन हन ओ जातां तर्ती दे उपरों सुक दे जा रहे हन ते जा फिर खत्म हुन दे जा रहे हन अजहा क्यों हो रहा है खोड़े थे लेखक आप ही स्वाल करदा है कि आखर तर्ती दे उपर एवरतारा क्यों हो रहा है ताँ उस दा जवाब दिन दे होई लेखक लिखदा है कि मनोख दी वद दी वसों दे नाल नाल आवा जाई वद रही है एस दे फालसुरूप कारा वद रही हाँ, बसा ट्रक वद रही हाँ, हवाई जहास दे रेलां वद रही हाँ आते एना नो चल देया रखन लई तड़ा तड़ पेट्रोल आते डीजल फूकिया जा रहा है पेट्रोल आते डीजल दे नाल नाल बिजली अप जाउन लई वड़े पे माने ते कोईला भी फूकिया जा रहा है ताँ जो उद्योगी उद्पादन पापकी कार खानेया विच जो चीजां दी पैदावार हो रही है उसनों वदाया जा सके आते काश्त भी वदाई जा सके काश्त पापकी खेती बाड़ी फसल अनाज दी उपज़ विच वदा कीता जा सके कोईला आते तेल बालन नाल कारबन डायकसाइड उपज़ दी है जेड़ी नालो नाल वायू मंडल छे रच दी रहन दी है हां जी उन इस पैरे नू पढ़न तो बाद एपर ताखुंदा है के मनोख दी वसों जो तरती दी उपर वद दी है तो उस वसों दिया लोडा पूरिया करन लई आवा जैदे साधन वाद दी हन इन आवा जैदे साधना नू चलों लई पेट्रोल डीजल कोडा आद बाले जान दा है ते एस बालन दे बलल नाल जो तुँआ उत्पन होंदा है उस विचली कार्बन डाइओकसाइड वाता वरन पा वाजू मंडल वेच मिल दी रहन दी है नेक्स पहरा पिशले पंजा वर्याँच कोईले तेल दा बललना चार गुणा वदिया है सिटा ए निकलिया कि वाजू मंडल वेच वी कार्बन डाइओकसाइड गैस ज़ पच्ची परतिशत वदा हुया इते लेका के लिखदा है कि पिशले पंजा साला वेच उद्जोगिक तरक्की होन कारण अते वसों दे वदन कारण कोईले ते तेल दा बलना वी कई गुणा वद गया है वाजू मंदल तो पाव है साड़ा वात्ता वरन वाजू मंदल च इस गैस दा वद्धा होन दे ए अर्थ निकले के पोगोलिक तापमान वद्धा लग पिया हाँ जोन वाजू मंदल दे वेच जोनो कार्बोन डायकसाइड नामी गैस मिली जैस दी मात्रा वदी तैस दा माड़ा परभाव ए होया कि इस पूरी तरती दे तापमान वेच वद्धा होन लग पिया पृत्वी दे तापमान च होन तक होया वद्धा पावे ममूली है अ तैस दा कोई अनसुखावा अनुपाव किसे नू नहीं हो रिया ए गल पर एथे नहीं मुक दी पृत्वी दे तुरेया उपर लखा वर्यातों 71 होई बर्फ पंगर लग पई है तुरेया उपर थोड़ी नहीं बहुत बर्फ एकठी होई पई है इकल्ले एंटार्टिकाच इन्ही बर्फ है कि जेकर ए सारी पंगर जावे ता सागर 200 फोट होर डूंगे हो जानगे अते एनना दा फैलाओ खुशक पूमी दे वड़े पाग नू आपनी बुकल चे समेट लवेगा हाँ जोने इस पैरे विच पड़न तो बाद सानों ए परता खुंदा है कि कार्बन डाइकसाइड दे वाजू मंडल विच वदल डाल सारे पुगो उल्दा सारी तर्तीदा तापमान वदल लाग पया है लेखक उदारन दे वे लिखदा है कि इकल्ले एंटार्टिका दे विच ही एनी बर्फ है कि जेकर एंटार्टिका दी ए बर्फ तर्तीदे तापमान वदल नाल पिगल जावे ता ए बर्फ पिगलन दे नाल जो पाणी सागरां दे विच जाके मिलेगा ओदे नाल सागर 200 फोट तक डूंगे हो जानगे ते इस तरह तरती दे बहुत वड़े खुशक पाग नूँ पाव तरती दे बहुत वड़े हिस्से नूँ आपने विच समाल लानगे आज असी लेख लगातार वद रही वसों अते मनुखी लापरवाही दा सार डिसकस कीता है अते इस दे पेज नंबर 91 दे पहले तिन पैर्यां दे उपर चर्चा कीती है अगलिया वीडियोस दे विच असी पेज नंबर 91 दा लास पैरा ते अगले दो पेज़ेस दी रीडिंग ते उना दे उपर चर्चा करांगे तिल देन गुडबाई